Yes students, a very good morning to all of you. तो बेटा जैसे कि आपको पता है कि हमारा जो ये पूरा वीक था ये हमारा मंथली टेस्ट में जा चुका है और उसके बाद हमारी हिंदी पखवाड़ा की कुछ एक्टिविटीज़ थी। तो हमारा जो पार्ट नंबर सात चल रहा था जिसका नाम था मेरी किताब, उसका थोड़ा सा काम जो बचा हुआ था तो आज हम उसे ख़त्म कर लेते हैं फटाफट, क्योंकि उसे कॉपी में नहीं करना है, सिर्फ आपने बुक में ही पेंसिल से फिल करना है। तो थोड़ा सा काम है। और वैसे तो आज देखो फन डे है, लेकिन आपने पूरा हफ्ता एक तरह से फ़न ही किया है टेस्ट के साथ साथ। तो बेटा आज अगर हम आज भी फ़न कर लेंगे, एक्टिविटी कर लेंगे तो दिन वेस्ट हो जाएगा। तो मैंने सोचा आपको थोड़ा सा काम करवा दूँ क्योंकि कल भी संडे है। ठीक है बेटा, तो हम कर रहे हैं पार्ट नंबर सात मेरी किताब में। ये देखिए, एक्चुअली मेरी जो हिंदी वाली बुक है ना, जिसे मैं आपको टीच कर रही हूँ, जो आपके पास भी है रिमझिम, उसके कुछ पेजेस जो हैं वो बीच में से मिसिंग थे। मैंने वो लाइब्रेरी से ली थी, तो उससे उसके बिना, बुक के बिना पढ़ाना मुश्किल था, तो मैंने ये पीडीएफ डाउनलोड किया है। ठीक है, तो आप इसमें थोड़ी सी मुश्किल तो होगी नो डाउट, लेकिन मैं कोशिश करूँगी। ये बेटा पेज नंबर फोर्टी थ्री है, आप सभी के पास बुक्स होंगी तो उसे ध्यान से देखिए। पेज नंबर फोर्टी थ्री से हम स्टार्ट कर रहे हैं। आई होप कि आप सभी को थोड़ा सा विजिबल होगा। तो बेटा जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चन है, बातें किताबों की। क्या है इसमें? बातें किताबों की। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्या है, क्या तुमने भी बहुत सारी किताबें एक साथ देखी हैं, कहाँ? तो जो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या तुमने भी बहुत सारी किताबें एक साथ देखी हैं, कहाँ? मैंने इनके आंसर्स आपके लिए इस पेज पे लिखे हैं, ध्यान से देखिए। तो इसका आंसर क्या होगा? हाँ, मैंने भी बहुत सारी किताबें एक साथ देखी हैं। कहाँ देखी हैं? विद्यालय के पुस्तकालय में। पुस्तकालय क्या होता है? पुस्तकालय को हम इंग्लिश में बोलते हैं लाइब्रेरी। लाइब्रेरी क्या होता है बेटा? जहाँ पे बड़े बड़े रैक्स में, बड़ी बड़ी शेल्फ्स में बहुत सारी ढेर सारी किताबें रखी होती हैं। ठीक है, वहाँ पे अलग अलग क्लासेस की अलग अलग सब्जेक्ट्स की किताबें होती हैं, जैसे कि हिंदी, मैथ्स, इंग्लिश, साइंस। ठीक है, और बहुत सारे न्यूज़पेपर्स होते हैं, बहुत सारी मैगजीन्स होती हैं और स्टोरी बुक्स होती हैं, कॉमिक्स होती हैं, उसे हम लाइब्रेरी बोलते हैं। आप में से कुछ बच्चों ने देखा भी होगा लाइब्रेरी को और कुछ ने नहीं भी देखा, तो कोई बात नहीं, जब हमारे स्कूल शुरू होंगे तो मैं आप सभी को पुस्तकालय में लेके जाऊंगी। ओके बच्चे, तो जहाँ पे हम बुक्स रखते हैं उसे हम बोलते हैं पुस्तकालय। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? हाँ, विद्यालय के पुस्तकालय में। मैं आपको एक बार दोबारा से रिपीट कर देती हूँ कि इन चीज़ों को आपने कॉपी में नहीं लिखना है। या तो आप क्या करिए, बुक, आपकी जो बुक होगी उसमें यहाँ पे पेंसिल से साइड से छोटा छोटा लिख लीजिए, ऊपर भी जैसे जगह है, यहाँ साइड पे भी है कहीं पे, या फिर आप अपनी किसी रफ कॉपी में भी नोट कर सकते हैं, लेकिन इसको वैसे कॉपी में करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, क्योंकि ये ओरल क्वेश्चंस हैं आपके, आपने इसको अपनी समझदारी के अकॉर्डिंग ऐसे ही लर्न करना है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तुम्हारे बस्ते में भी बहुत सारी किताबें होंगी, उन सभी किताबों में से तुम्हारी मनपसंद किताब कौन सी है और क्यों? देखो, अब हमारा ये क्वेश्चन है, तुम्हारे बस्ते में भी बहुत सारी किताबें होंगी, उन सभी में से तुम्हारी मनपसंद किताब कौन सी है? तो इसका आंसर हम देंगे, जी हाँ, मुझे हिंदी की किताब बहुत पसंद है क्योंकि इसमें बहुत सारी कहानियाँ हैं। तो कहानियाँ होती हैं हिंदी की बुक में, तो मुझे ये बहुत पसंद है। उसके बाद हम चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ कुछ किताबों के पन्नों के चित्र दिए हैं और उनके नाम लिखे हैं। तो ये हमारे पास देखो ध्यान से, ये देखो, ये क्या है, नाम था उसका आसमानी। उसके बाद है बजती गेंद, उसके बाद है किसना, उसके बाद है बंटू मेरा दोस्त। तो आपको ये कुछ बुक्स के पेजेस की फ़ोटो दी गई है और उन्होंने पूछा है कि आप इनमें से कौन सी किताब पढ़ना चाहोगे। ये देखो हमारे पेज के एंड में क्वेश्चन है कि तुम इनमें से कौन सी किताब पढ़ना चाहोगे। तो हमारा आंसर है, मैं यह सारी किताबें पढ़ना चाहूँगा क्योंकि इनमें मज़ेदार कहानियाँ हैं। तो इनमें बहुत सारी मज़ेदार कहानियाँ हैं, तो इसके लिए हम इनमें से कोई भी किताब को छोड़ेंगे नहीं, हम इनमें सारी किताबों को पढ़ना चाहेंगे। तो ये हमें सारी की सारी किताबें पसंद हैं। ओके बच्चे, तो अब हम चल रहे हैं next page, page number forty four जो था। This is your page number forty four आपकी बुक में से आप इसको ध्यान से देख सकते हैं। तो इसमें क्या था बच्चे, इसमें हम कर रहे हैं नापतोल। नापतोल होता है कि चीज़ों को कैसे नापना है, कैसे उनको तौलना है, ठीक है। अगर कोई चीज़ हम ले रहे हैं तो उसका माप कैसे करेंगे कि ज़्यादा है कम है, ठीक है। तो मापतोल उसे बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने देखा था इस लेसन में क्या था कि मौसी ने वीरू को फुट्टा लाने के लिए क्यों कहा। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ध्यान से देखिए, मौसी ने वीरू को फुट्टा लाने के लिए क्यों कहा। इनके आंसर्स ये लिखे हुए हैं मैंने, ध्यान से देखिए। मौसी ने वीरू को फुट्टा लाने के लिए क्यों कहा? आंसर है ताकि वीरू उससे नापकर किताब ले जाए, इस तरह से उसे अपनी पसंद की कम मोटी किताब मिल जाएगी। तो इसे आपने लिखना नहीं है, सिर्फ आपने ऐसे ही लर्न करना है। आप इसे किसी भी कॉपी में नोट कर सकते हैं या फिर बुक में ही, ये देखो साइड पे जो जगह है बनी हुई है ऊपर नीचे, यहाँ पे भी लिख सकते हैं। तो बेटा क्या हो रहा था इस पाठ में जब हमने पढ़ा था, तो मैं आपको याद दिलवाती हूँ कि जो वीरू थी, वीरू को कोई भी किताब पसंद नहीं आ रही थी, है ना। उसे कोई किताब मोटी लग रही थी, कोई किताब पतली लग रही थी, ठीक है। तो उसे लग रहा था कि ये किताब बहुत बड़ी है, ये क्या करेगी, मेरे बैग को फाड़ देगी, मेरे बैग में ये नहीं आएगी। तो मुझे कभी पतली किताब चाहिए, कभी मोटी चाहिए। तो उसकी मौसी ने कहा कि वीरू जब तुम अगली बार आओगे तो तुम अपने साथ क्या लाना, फुट्टा लाना। फुट्टे को हम इंग्लिश में बोलते हैं स्केल। तो स्केल से माप कर तुम अपनी पसंद की जितनी मोटी तुम्हें किताब चाहिए होगी वो तुम ले जाना। इसीलिए मौसी ने वीरू को फुट्टा लाने के लिए बोला। उसके बाद हम दोबारा से चलते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ख। अलग अलग चीज़ों को नापने या तौलने के लिए अलग अलग चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, करते हैं ना हम। तुम नीचे दी गई चीज़ों को किन चीज़ों से नापोगे? तो हमें यहाँ पर पांच चीज़ें दी गई हैं, ध्यान से देखिए। ये क्या है हमारा पानी, ये है मेज, ये है आम, ये है कपड़ा और ये है कागज़। तो हम इन्हें पांच चीज़ें दी गई हैं। तो हमें पूछा गया है कि हम इन पांचों को कैसे मापेंगे। पहली हमारी खाली स्थान है कपड़े को, फिर है आम को, फिर है मेज़ को और फिर है कागज़ को और फिर है पानी को। तो इनके आंसर्स ये रहे। कागज़ को हम किस चीज़ से नापते हैं? इंच टेप से। एक टेप के रोल की तरह इंच टेप होता है जिसके ऊपर वन टू थ्री फोर ऐसे नंबर्स लिखे होते हैं, उन्हें हम इंचेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंच बोलते हैं। और जब भी हमें कोई कपड़ा खरीदना होता है तो हमें कितने मीटर कपड़ा चाहिए, कितना लंबा, कितना चौड़ा, तो हम उसे किससे नापते हैं? इंच टेप से। सभी के घर में ये होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आम। आपने अपने मम्मा पापा को कई बारी सब्जियां और फल खरीदते देखा होगा ना, तो जो सब्जी वाले भैया होते हैं या शॉप पे, उनके पास एक बड़ा सा बाट होता है, उसमें वो चीज़ों को डालते हैं और दूसरी साइड पे क्या रखते हैं, जो पत्थर से होते हैं जिन्हें हम वेट्स बोलते हैं, उनके अकॉर्डिंग उन्हें तोल के हमें वो एक किलो, दो किलो, चार किलो जितनी भी हमें चीज़ चाहिए होती है वो हमें देते हैं। तो आम को हम किससे नापते हैं? तोलने वाले बाट से। ये आपकी बुक में ही देखो फिलअप्स के लिए जगह बनी हुई है। आप जो ये आंसर्स हैं ना, ये वाले आंसर्स, इनको बुक में यहीं पे ही फिल कर सकते हो, ठीक है। मेरे पास बुक नहीं है ना, इसीलिए, नहीं तो मैं आपको फिल करके दे देती, इसीलिए मैंने ये पेज पे आपको काम करके दिया है, ठीक है।
उसके बाद ये पेज हमारा ख़त्म हो रहा है, उसके बाद मेज को हम नापेंगे इंच टेप से, कागज़ को कैसे नापते हैं, फुट्टे से, यानी कि स्केल से कि कितने हमारा सेंटीमीटर का कागज़ है, कितने मीटर्स का कागज़ है। पानी को पानी को कैसे नापते हैं, लीटर से। आपने देखा होगा कि जैसे हम कोल्ड ड्रिंक की बॉटल लेते हैं तो उस पर लिखा होता है ना कि half litre, one litre, one point five litre. ऐसे ही जैसे कोई भी लिक्विड चीज़ होती है पानी जैसी, तो हम उसे कैसे नापते हैं, लीटर से। ओके बेटा, नेक्स्ट हमारा शुरू हो रहा है पेज नंबर फोर्टी फाइव। इसमें हम ढूंढते हैं हमारा पेज नंबर, ये रहा हमारा पेज नंबर फोर्टी फाइव। ठीक है, ये है हमारा पेज नंबर फोर्टी फाइव, जिसमें बेटा क्या है, आओ खेलें अंत्याक्षरी। ये देखो लिखा है आओ खेलें अंत्याक्षरी। आप सभी को अंताक्षरी पता है क्या होती है, जिसमें हम क्या करते हैं, गाने गाते हैं। जैसे कि मैंने एक गाना गाया जो कि म के ऊपर ख़त्म हुआ, तो जो नेक्स्ट पर्सन होगा वो कहाँ से गाना स्टार्ट करेगा, म से। फिर वो जहाँ ख़त्म करेगा उससे अगला नेक्स्ट पर्सन उस वर्ड से गाना शुरू करेगा। तो यहाँ पर हम गानों की अंताक्षरी नहीं खेल रहे, हम यहाँ पर कौन सी अंताक्षरी खेल रहे हैं, शब्दों की। ठीक है, यहाँ पे हम क्या बनाएंगे, नए नए शब्द बनाएंगे। तो ध्यान से देखो इसमें क्या लिखा है, ये आपकी बुक का पेज नंबर है फोर्टी फाइव। यहाँ पे क्या लिखा है, अब तक तो तुमने बहुत सारे शब्द सीख लिए होंगे। सीखे हैं ना हमने, बहुत सारे शब्द आ गए हैं हमें बनाने। आओ शब्दों की अंत्याक्षरी खेलें, देखें तो सही तुम कितने शब्द बना पाते हो। शुरुआत करते हैं, चलो। तो इन्होंने एक वर्ड बनाया किताब। क को छोटी ई की मात्रा, त को आ की मात्रा, ब, किताब। अब ध्यान से देखो कि जो किताब है उसका आखिरी अक्षर कौन सा है, ब। तो हम जो अगला वर्ड बनाएंगे, अगला शब्द बनाएंगे, वो कहाँ से शुरू होना चाहिए, ब से। तो किताब खत्म हुई ब पे और हमने नया शब्द बनाया बंदर। तो बंदर कहाँ पे खत्म हो रहा है, र पे। र से हमने एक नया शब्द बनाया रस्सी। तो रस्सी कहाँ पे खत्म हो रही है, सी पे। तो सी से हमने एक नया वर्ड बनाया, देखो किताब से बना बंदर, बंदर से बनी रस्सी, रस्सी खत्म हो रही है सी पे, तो सी पे, सी से हमने बना दिया सीमा। तो माँ से खत्म हो रहा है, माँ से हमने बना दिया माता। माता ता पे खत्म हो रहा है, तो ता से हमने अगला वर्ड बनाया ताला। ताला ला पे खत्म हो रहा है, तो ला से हमने बनाया लाल। तो ये था हमारा हाथी चित्र वाला अंताक्षरी खेल। मैंने जो ये आपको शब्द बना के दिए हैं, इनको आप देख के अपनी पेंसिल से यहाँ पे बुक में ही फिल कर लेंगे। ओके, उसके बाद है अगला हमारा लास्ट टॉपिक जो है पसंद या फिर नापसंद। अब सभी बच्चों को कुछ चीज़ें पसंद होती हैं तो कुछ चीज़ें उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं होती। जैसे कि कुछ बच्चों को मिठाइयाँ बहुत पसंद होती हैं, है ना, लेकिन उन्हें खाना खाना अच्छा नहीं लगता। जब मम्मा दाल, रोटी, चावल, सब्ज़ी ऐसा कुछ देती है तो वो बोलते हैं हमें नहीं खाना, हमें बिस्किट्स खाने हैं, हमने ब्रेड जैम खाना है, हमने कुछ और खाना है, ठीक है। तो कुछ चीज़ें आपको पसंद होती हैं, कुछ चीज़ें आपको पसंद नहीं होती हैं। तो ये क्या बोल रहे हैं कि वीरू को मौसी ने किताबें चुनने के लिए कहा तो वह नहीं चुन पाई, है ना। वीरू की मौसी ने उसे बोला था कि वीरू तुम्हें जो भी किताब अच्छी लगती है तुम इनमें से ले लो, लेकिन वीरू नहीं ले पाई क्योंकि उसे कोई किताब मोटी लग रही थी, कोई किताब पतली लग रही थी, कोई उसे लग रहा था मेरे बैग में आएगी ही नहीं, कोई लग रहा था कि इतनी पतली है, इसमें तो छोटे छोटे चित्र बने हुए हैं, इसे तो पढ़ने में मज़ा ही नहीं आएगा। तो वीरू किताबें चुन नहीं पाई। वो पूछ रहे हैं कि तुम अपनी पसंद की चीज़ें चुनने को कहा जाए, अगर तुम्हें अपनी पसंद की चीज़ें किसी भी बच्चे को मैं बोल दूं कि चलो मैं तुम्हें मार्केट लेके जा रही हूँ, बाज़ार लेके जा रही हूँ और तुम अपनी पसंद की चीज़ें चुन लेना, तो तुम क्या क्या चुनोगे? बच्चों को क्या क्या पसंद होता है ये देखो। बच्चों को पसंद होते हैं खिलौने, जिसे हम टॉयज़ बोलते हैं। गर्ल्स को डॉल्स हाउसेस पसंद होते हैं, बॉयज़ को जैसे कोई गन्स हैं, कार्स हैं, क्रिकेट एसेसरीज़ हैं, वो पसंद होती हैं, ठीक है। और क्या लेते हैं, नए नए कपड़े। और क्या लेते हैं, कहानी वाली सुंदर सुंदर किताबें जिसमें बड़ी बड़ी पिक्चर्स बनी हों। उसके बाद हम लेते हैं वीडियो गेम्स। और कई बच्चों को चॉकलेट्स भी बहुत पसंद होती हैं, कई बच्चों को पिज़्ज़ा, आइसक्रीम, कुल्फ़ी ये पसंद होता है, ठीक है। तो ये रहा आपका पेज नंबर फोर्टी फोर, ये रहा पेज नंबर फोर्टी फाइव और इससे पहले था हमारा पेज नंबर फोर्टी थ्री। तो जो ये हमारी बुक्स हैं, ये है हमारा पेज नंबर फोर्टी थ्री, इसको भी आपने बुक में ही फिल करना है बच्चे। और उसके बाद ये है हमारा पेज नंबर फोर्टी फोर, ये रहा फोर्टी फोर, इससे ऊपर वाला ये फोर्टी फोर है। और उसके बाद ये हाथी चित्र वाला जो था हमारा, ये क्या है हमारा पेज नंबर फोर्टी फाइव। तो इन तीनों पेजेस को आपने सुंदर सुंदर अपनी बुक में ही फिल करना है। ओके बेटा, अगर किसी को कुछ भी समझ में नहीं आया तो वो मुझसे पूछ सकता है। Thank you class.